America में फिर ट्रंप सरकार। Donald Trump ने धमाकेदार और बड़ी जीत हासिल कर ली है। रिपब्लिकन उम्मीदवार Donald Trump ने शुरुआत में ही बढ़त बना ली थी, जिसे आखिर तक बरकरार रखा। डेमोक्रेट उम्मीदवार Kamala harris एक बार भी उन्हें पीछे नहीं कर पाई। हालांकि चुनावी पंडित और काउंटिंग से पहले तक सभी लोग यही कह रहे थे कि कांटे की टक्कर है। कुछ सर्वे में तो Kamala harris को ट्रंप से आगे दिखाया गया था, लेकिन जब काउंटिंग शुरू हुई तो उसके बाद ये पता चला कि अमेरिकी जनता ने क्लियर कट ट्रंप को अपने अगले प्रेसिडेंट के तौर पर चुन लिया है। America में एक सौ इकतीस साल बाद कोई शख्स दूसरी बार प्रेसिडेंट चुना गया है। उनकी जीत के कई कारण रहे। फिलहाल हम बात करेंगे उन स्टेट्स की जिसने ट्रंप को विजयी बना दिया। इनमें स्विंग स्टेट्स की भूमिका बहुत बड़ी है, इनकी चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले जान लेते हैं कि इस बार चुनावों के ऐलान से लेकर अब तक क्या-क्या रोचक देखने को मिला America में चुनाव के दौरान। दो बार मौत को मात देकर कैसे ट्रंप राष्ट्रपति की कुर्सी तक पहुंचे। इस बार अमेरिकी राष्ट्रपति के लिए चुनाव कई मायनों में ऐतिहासिक रहा है। कैंडिडेट बदलने से लेकर ट्रंप पर जानलेवा हमला होने तक बहुत कम वक्त में America में तेजी से घटनाक्रम बदलता रहा। जानते हैं कि बीते चार महीनों में क्या-क्या हुआ है और कौन-कौन से दिलचस्प मोड़ हमें देखने को मिले हैं। सबसे पहले रिपब्लिकन पार्टी ने पूर्व राष्ट्रपति Donald Trump को उम्मीदवार घोषित किया। ट्रंप पर अस्सी से ज्यादा केसेस चल रहे हैं। विपक्षी दलों ने ट्रंप के विरोध में खूब प्रचार किया, लेकिन ट्रंप पूरी ताकत के साथ आगे बढ़ने लगे। उस वक्त डेमोक्रेटिक पार्टी की ओर से प्रेसिडेंट Joe Biden कैंडिडेट थे। ट्रंप ने Joe Biden की नीतियों को मुद्दा बनाया, उनकी नीतियों की आलोचना की, साथ ही उनकी बढ़ती उम्र को भी मुद्दा बनाया। और इसी बीच प्रेसिडेंशियल डिबेट में बाइडन बुरी तरह से हार गए। तब उनकी पार्टी ने भी, यानी कि Joe Biden की पार्टी ने भी Joe Biden की उम्र को लेकर चिंता जाहिर करनी शुरू कर दी थी। पार्टी के अंदर ये सब बातचीत हो रही थी। तब ये माना जा रहा था कि ट्रंप बिना रुके जीत जाएंगे, लेकिन जुलाई के महीने में बाइडन ने अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली। उन्होंने अपने कदम पीछे खींच लिए और उनकी जगह पर Kamala harris को, जो कि उपराष्ट्रपति हैं, उन्हें उम्मीदवार बना दिया गया। कमला के चुनाव मैदान में आने के साथ ही हर तरफ चर्चा Kamala harris की होने लगी। डेमोक्रेट पार्टी एक बार फिर रेस में आ गई। लगभग पंद्रह बीस दिनों तक Kamala harris ही सुर्खियों में रही और तभी ट्रंप पर एक रैली के दौरान जानलेवा हमला हुआ, जिसमें वो बाल बाल बचे थे। अमेरिकी चुनाव में हिंसा को लेकर लोग सवाल करने लगे। बीते तीन महीने में ट्रंप पर दो बार जानलेवा हमला हुआ। विपक्ष के कुछ लोग इसे राजनीतिक स्टंट बोलते रहे तो कुछ अमेरिकी सुरक्षा व्यवस्था पर सवाल कर रहे थे। कमला के कैंडिडेट बनने के साथ ही उन्हें आर्थिक सपोर्ट्स भी मिलने शुरू हो चुके थे। अमेरिकी उद्योगपति और सेलिब्रिटीज की बात करें तो वो दो खेमों में बंट गए। सबसे ज्यादा चर्चा किसकी हुई? Elon musk और बिल गेट्स की। जी हां, एक तरफ Elon musk ने खुलकर ट्रंप को सपोर्ट किया तो दूसरी तरफ बिल गेट्स Kamala harris के सपोर्ट में आ गए। दोनों ने अपने पसंदीदा उम्मीदवार को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर मिलियन डॉलर्स की आर्थिक मदद की। ऐसा कोई दिन नहीं बीता है जब Elon musk ने ट्रंप का कोई वीडियो शेयर ना किया हो उनके पक्ष में। खैर, अब तस्वीर साफ हो चुकी है तो बात स्विंग स्टेट्स की कर लेते हैं। america में पचास राज्य हैं, सभी राज्य अपना अपना चुनाव करवाते हैं और नतीजे जारी करते हैं। इनमें कुछ राज्यों में रिपब्लिकन पार्टी जीतती रही है तो कुछ राज्य कोर राज्य माने जाते हैं डेमोक्रेट्स के। सात ऐसे राज्य हैं जिन्हें स्विंग स्टेट कहा जाता है, यानी वो राज्य जो हर चुनाव में अपना मूड बदल लेते हैं और ये जिनकी तरफ होते हैं उस पार्टी और उस उम्मीदवार की जीत पक्की मानी जाती है। ये राज्य कौन कौन से हैं जान लेते हैं। Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia, Nevada, Arizona और North Carolina. Ohio, West Virginia में donaald trump लगातार तीसरी बार जीते हैं। कभी स्विंग स्टेट कहा जाता था ओहायो, लेकिन अब ये पूरी तरह से रिपब्लिकन के कब्जे में है। ट्रंप ने दो हज़ार सोलह में, फिर दो हज़ार बीस में यहीं से जीत हासिल की थी। पिछली बार वो राष्ट्रपति नहीं चुने गए थे, लेकिन उन्होंने जीत यहां से जरूर हासिल की थी और इस बार भी उन्हें यहां पर जीत ही मिली है। तो इस तरह से ट्रंप की धमाकेदार जीत निश्चित हो गई।